नमस्कार, मैं हूं देवांशु, आप देख रहे हैं news four nation. हमारे साथ उपेंद्र कुशवाहा जी हैं बात करने के लिए। झारखंड में चुनाव होने वाले हैं और इनकी पार्टी भी पूरे दमखम से झारखंड में चुनाव में उतरने की तैयारी कर रही है। सर, आप झारखंड से आ रहे हैं, क्या तैयारी है आपकी झारखंड चुनाव को लेकर?
देखिए, पूरी तैयारी है। अब तो कुछ ही दिनों के बाद वहाँ चुनाव की घोषणा होने वाली है। हमने फ्रीडम दिया है अपनी पार्टी की जो स्टेट यूनिट है वहाँ उनको आ, कितनी सीटों पर लड़ना है, कहाँ कहाँ लड़ना है, कैसे लड़ना है, तमाम बातों पर निर्णय वहाँ जो स्टेट यूनिट के लोग हैं वही लोग लेंगे। हमने इतना ज़रूर कहा है कि प्रायोरिटी देना चाहिए Mahagathbandhan को। Mahagathbandhan के आ, अंदर की कोई बात अगर हो जाती है तो ठीक है, अदरवाइज अलग से भी चुनाव लड़ना हो तो लोग लड़ सकते हैं, इसके लिए फ्रीडम है उन लोगों को।
नहीं, आप क्या चाहते हैं, आपकी पार्टी क्या चाहती है, अलग से चुनाव लड़ें, अकेले चलें या कि Mahagathbandhan के साथ चलें?
नहीं, हमने बताया ना, प्रायोरिटी है हमारे लिए Mahagathbandhan. Mahagathbandhan और झारखंड की जो स्थिति है उस स्थिति में अगर विपक्ष की सभी पार्टी एक साथ मिलकर बढ़िया से स्ट्रेटजी बनाए तो निश्चित रूप से वहाँ लोग जीतेंगे। लेकिन अगर ठीक से स्ट्रेटजी सब लोग मिलकर नहीं बनाएंगे तो कठिनाई होगी। इसलिए हमने आग्रह भी किया है तमाम राजनीतिक दल जो विपक्ष के लोग हैं उनसे, जो खास करके जो बड़े दल हैं, उनका दायित्व बनता है कि सब लोगों को एक साथ बैठा करके कोई रास्ता निकाल पाए। निकल गया तो भी ठीक, न निकला तो भी ठीक, फिर चुनाव हमारी पार्टी वहाँ लड़ेगी।
चलिए, अगला सवाल है, सी एम नीतीश कुमार धारा तीन सौ सत्तर का विरोध करते रहे और आज रक्षा मंत्री गृह मंत्री राजनाथ सिंह patna आते हैं और सीधे तीन सौ सत्तर पे बोलते हैं, क्या कहेंगे, किस तरह का गठबंधन bihar में चल रहा है?
देखिए, गठबंधन तो इन लोगों का दिखावे के लिए नीतीश कुमार जी कुछ बोलते हैं। बाहर में नीतीश कुमार जी की पार्टी भी बोल रही थी, भाषण में बोल रही थी, लेकिन अंदर में जब वोट देने की बात होती है तो फिर बीजेपी के साथ लोग वोट करते हैं। तो जनता को मूर्ख बनाने की कोशिश इनकी ओर से होती है कि हम इस स्टैंड पर अलग रुख रुख ले रहे हैं, लेकिन अलग रुख होता नहीं है उनका। अलग रुख लेना हो तो पार्लियामेंट के अंदर भी रुख ले और बाहर भी रुख रुख ले, तो बाहर का कुछ और अंदर का कुछ और, तो लोगों को इस तरह से ठगने की कोशिश है। लेकिन लोग अब इतने मूर्ख नहीं कि इनकी बातों में आ जाएं।
आखिरी सवाल है कि केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह ने नीतीश सरकार के खिलाफ मोर्चा खोल दिया। कल उन्होंने बेगूसराय में कहा था कि यहाँ के जो नीतीश सरकार के जो अधिकारी हैं वो बाढ़ पीड़ितों की मदद नहीं कर रहे हैं।
देखिए, चाहे जिस कारण से हो, लेकिन बोल तो रहे हैं सही बात गिरिराज सिंह जी। यहाँ के जो अधिकारी हैं, चाहे पुलिस के अधिकारी हो या दूसरे लोग हों, वास्तव में जनता के लिए तो एक्शन कहीं नहीं दिख रहा है। चाहे बाढ़ का मामला हो, बाढ़ पीड़ित को आ, उनको सुविधा देने का मामला हो या बाकी लॉ एंड ऑर्डर का मामला हो, bihar में तो यही स्थिति है। इसलिए गिरिराज सिंह जी ने ठीक ही कहा है, इसमें कहीं कोई गलत नहीं है।
चलिए, ये थे उपेंद्र कुशवाहा जो कि कई मुद्दों पे हमसे बात की। फिलहाल अभी तक के लिए इतना।